हलो फ्रेंज, वेलकम टू माइ योट्यूब चैनल, मैं हूँ संदीप और आप देख रहे हैं मेरा चैनल सैंडी रॉक्स योट्यूब पे कही तरह का वीडियो है जिस पे बताया जाता है कि ऐसे अब वीडियो को प्रोमोट करें वैसे अब वीडियो को promote करो तो आपके views बढ़ेगा और watch time बढ़ेगा लेकिन आज एक बात आप अच्छी तरह से समझ लो कि YouTube का जो new policy है उस पे clearly mention किया गया है कि आप अगर किसी भी गलत तरीके से आपके वीडियो को promote कर रहे हो और watch time लाड़े हो तो वो watch time monetization के time पे count नहीं किया जाएगा ये बात आप अच्छी तरह से समझ लो जैसे कि अगर आप YouTube पे search करोगे कि कैसे वीडियो को promote करे तो कुछ आसान तरीका आपके समने आ जाता है बट ये सब तरीकों से आपको दूर रहना है कुछ गलत promoting का तरीका for example Google ads या फिर sub for sub etc ये सब आपको कभी असमाना नहीं चाहिए ये बात आप अज आपके दिमाग फे फिट कर लीजिए तो आप कैसे आपको वीडियो को promote करे देखिए आप अगर कुछ अच्छा वीडियो बनाते हो तो वो वीडियो YouTube खुद promote करता है तो आपको सिर्फ मैनत करना है और अच्छा अच्छा वीडियो अपलोड करना है बट फिर भी YouTube आपको कुछ option दिया है जिस पे आप आपके वीडियो को promote कर सकते हो और वो एकदम 100% genuine तरीका है जो YouTube खुद ये option आपको दिया है तो आज इस वीडियो पे मैं आपको तिन genuine तरीका बताऊंगा जिससे आप आपके वीडियो को free में promote कर सकते हो और इससे आपको कोई problem नहीं होगा monetization के time पे अगर आप ये तिन option यूज कर रहे हो हो जुरूर ये तिन option यूज करना है तो चलिए देखते हैं कैसे आप आपके वीडियो को promote कर सकते हैं एकदम 100% genuine तरीकों से वीडियो शुरू करने से पहले और एक बात मैं बताऊंगा कि आप अगर मेरे चैनल पे नया हो तो अभी subscribe बटन पे क्लिक कीजिए और notification bell को भी press कर देना क्यूंकि इस चैनल पे मैं regular कुछ interesting and important वीडियो अपलोड करता हूँ करते हैं वीडियो प्रोमोट करने का पहला option है दिखिए आप अपने वीडियो अपलोड करते समय डिस्क्रिप्शन तो मेंचन करते ही होगे तो अगर आप description टाइप करते समय आपका previous जो सब वीडियो है उसका लिंक अगर description box में इस तरह से अगर mention करते हो तो यह एक secure procedure है जिस पे आपको कोई problem नहीं आएगा आप किसी भी मेरा वीडियो को open करके देख सकते हैं कैसे में हर एक वीडियो के अंदर मेरा जो previous वीडियो होता है उस वीडियो का लिंक म मैं यहां पर दे देता हूँ जिससे मैं बहुती easy way से viewers के सामने मेरा जो previous वीडियो है वो ला सकता हूँ आप आपके वीडियो जब बना रहे हो तो वीडियो बनाते समय viewers को आप बोल दीजिए कि कुछ वीडियो का link description box में आप दे दिये हो अगर चाहे तो वो viewers उस वीडियो को जाके देख सकते हैं तो अगर कोई viewers आपके description box जाके check करता है और वहां से कुछ वीडियो आप उसको पसंद आ जाए और वो जाके उस वीडियो को देखते हैं तो इस तरह से आप अपके पुराने वीडियो को easy way से promote कर सकते हो इससे कोई problem नहीं आएगा monetization के टाइम पे य इससे आप अपके वीडियो को promote कर सकते हो आप कुछ नया वीडियो अगल बरना रहे हो तो उस वीडियो का link भी पुराने वीडियो में डाल सकते हो जैसे कि कोई भी वीडियो आप open कर लीजिए उसको edit कर लीजिए edit करके आपका जो नया वीडियो है उसका link उन्हाँ पे आ जाए तो वीडियो open करके देख सकते हैं इस तरह से आप आपके वीडियो को promote कर सकते हो तो यह एक genuine and 100% secure option है वीडियो promote करने के लिए तो अगर आप यह option यूज नहीं कर रहे हो तो यूज कर सकते हो description को आपको बहुत अच्छी तरीके से लिखना पड़ेगा अगर आपको description लिखना नहीं आता है ठीक तरह से तो उपर आई बटन में मैं एक वीडियो बनाया हूँ कैसे आप description लिख सकते हो कैसे title लिख सकते हो कैसे tags लिख सकते हो जबकि यह तीन option बहुत ही important है आपके वीडियो को ranking पे लाने के लिए उसका link में उपर आई बटन पे दे दिया वीडियो प्रोमोट करने का दूसरा option देखिए आप आपके वीडियो को upload करते समय उस वीडियो में कुछ आई बटन या फिर card add कर सकते हो जो की एक 100% genuine option है आपको वीडियो को promote करने के लिए जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे add card option को मैंने open करके रखा है यहाँ पे आप देख लीजिए इस option से आप 5 card add कर सकते हैं और हरे card के अंदर एक video या फिर एक playlist आप add कर सकते हैं यहाँ पे इस video पे देखिए मैं 4 card add करके रखा हूं आप को zoom करके दिखा देता हूं इस तरह से आप अगर चाहों तो हरे एक video के अंदर टूटल 5 card add कर सकते हो और एक एक card के अंदर एक-एक वीडियो का link आप दे सकते हो या फिर आप लेइस भी दे सकते हो और आप जब वीडियो बना रहे हो उससे में आप viewers को बोल सकते हैं अगर आप चाहो तो i button पे जा के check कर सकते हो जैसे कि मैं आपको अभी बोल रहा हूँ अगर आप चाहो कि कैसे i button add किया जाता है वीडियो पे अगर आपको नहीं आता है तो उपर i button में एक link दे दिया हूँ वीडियो का जिसे मैं पूरा details में discuss किया हूँ कैसे आप आपके वीडियो में i button add कर सकते हो इस तरह से अगर आप कोई भी वीडियो के अंदर कुछ important वीडियो का link उस वीडियो के related दे देते हो और viewers को बोलते हो तो viewers अगर चाहे तो वो वीडियो का link जाके i button से चेक कर सकते हैं तो इस तरह से आप 5 card add कीजिए किसी भी वीडियो में और हर एक वीडियो के अंदर ये 5 card क मद्धम से 5 वीडियो को अब easy way से and secure procedure से वीडियो को promote कर सकते हैं वीडियो promote करने का last option है end screen आप देख सकते हैं अब किसी भी वीडियो को मेरा open कर लीजिए वहाँ पर आप देख सकते हैं मैं एक बहुती attractive end screen बनाता हूँ एक attractive out pro बनाता हूँ जिस पर मैं अपने वीडियो को promote करता हूँ तो अब हर एक वीडियो के last में 15 second का एक outro design कीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो outro है मैं आपको play करके एक बात दिखा देता हूँ हर एक वीडियो के last में यह outro play होता है जिसमें एक वीडियो का link एक दो या चार वीडियो का link आप दे सकते हो अगर वीडियो को भी शायद वो open कर ले और इस तरह से आपको अपके वीडियो पे व्यूज मिल जाएगा और watch time भी मिल जाएगा तो कैसे मैं एक outro design करता हूँ यहाँ पर आप देख लिए कर दो है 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 तो देख सकते हैं आप इस तरह से आप अपके वीडियो पर एक screen design करके JAड कर सकत हो एक a amor design कर सकतो अगर आपको नहीं आता है कैसे इं screen add किया जाए या फिर कैसे आउट रो बनाया जाता है तो आप उपर i button में में एक वीडियो का link दे दिया हो in screen और या फिर outro के बारे में आप जाके check कर सकते हो तो यह एक genuine option है वीडियो को promote करने के लिए जो की बहुत भी अच्छा option है किसी भी वीडियो अगर कोई viewers आपका इंटक देखते हैं और उसको वीडियो पसंद आता है तो दूसरा वीडियो भी शायद ओपन करेगा और 100% genuine option है यह कोई भी problem नहीं आएगा इस तरह से अगर आप वीडियो को promote करते हो तो तो अगर आप नहीं यूज करते हो यह option तो अब से जब कोई वीडियो बना रहे हो तो ज़रूर एक आउट्रो डिजाइन कीजिए बहुत ही अट्रक्टिव आउट्रो डिजाइन कीजिए और उस आउट्रो के अंदर एक वीडियो का लिंग एक या फिर दो यहां पे बहुत सारा option मिल जाता है अब जितना चाहो यहां से option मिल जाता है यहां से option सेलेक करके आप एक दो या फिर तीन चाल जितना वी वीडियो का लिंक चाहो आप दे सकते हो तो आपको मिल गया तीन option और वह भी free and safe and genuine option जिससे आप आपके वीडियो को पिलकुल आसान तरीके से viewers के सामने ला सकते हो और उसमें कोई problem नहीं आएगा तो अब से अब कोई भी वीडियो बना रहे हो तो यह तीन option अपके पुराने वीडियो को promote करने के लिए जरूर यूज कीजिए जिसमें कोई problem नहीं है मैं यह बात आपको बता रहा हो फिर से आप कोई भी दूसरा option मत य मैंने यह तीन option बताया है यह तीन option यूज कीजिए इसमें कोई problem नहीं होगा और आप आसान तरीके से free में आपके वीडियो को promote कर सकते हो अगर आपको ऐसे ही कुछ मज़ेदा tricks and tips जानना है तो उपर i button में क्लिक कीजिए या फिर description box में चेक कीजिए इस वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो like कर देना और मेरे चेनल को subscribe करना ताकि जाब भी मैं कोई ऐसे वीडियो अपलोड करो उसका notification आपको मिल जाए Thank you for watching my video